हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझने वाले हैं कक्षा छः की Worksheet No 11, जो कि 12 अगस्त 2021 की worksheet है और आज का विषय है सामाजिक विज्ञान। और इसका हम पढ़ने वाले हैं अध्याय एक, जो कि है सौर मंडल में पृथ्वी, और इसका हम एक टॉपिक पढ़ेंगे जो कि है सौर मंडल। अगर आप ये पूरा चैप्टर अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो मैं एक वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से जाके पूरे चैप्टर को अच्छे से समझ सकते हैं। तो डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सौर मंडल यानी कि सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले विभिन्न ग्रहों, क्षुद्र ग्रहों, धूमकेतुओं, उल्काओं एवं अन्य खगोलीय पिंडों के समूह को सौर मंडल कहते हैं। यानी कि, और देखो इसको एक नाम, नाम और दिया गया है जो कि है सौर परिवार। सौर मंडल, सौर परिवार, इसका मुखिया होता है सूर्य, क्योंकि देखो सूर्य बीच में होता है, इसके चारों तरफ अलग-अलग ग्रह, क्षुद्र ग्रह, धूमकेतु, उल्काएं और दूसरे खगोलीय पिंड घूमते रहते हैं और इन पूरी चीज़ को मिला के हम कहते हैं सौर मंडल। सौर मंडल का मुखिया कौन है? अभी हमने पढ़ा कि सूर्य है। तो सूर्य के बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। सूर्य सौर मंडल के केंद्र में स्थित है। यह हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा पिंड है, ठीक है। यानी पूरे सौर मंडल में जितने भी पिंड हैं उनमें से सबसे बड़ा साइज है सूर्य का। सूर्य के चारों तरफ पृथ्वी और सौर मंडल के अन्य पिंड घूमते हैं, यानी बीच में क्या कौन है? सूर्य है। उसके चारों तरफ पृथ्वी और दूसरे खगोलीय पिंड घूमते रहते हैं। यह अत्यधिक गर्म गैसों से बना है। सूर्य सौर मंडल के लिए प्रकाश एवं ऊष्मा का एकमात्र स्रोत है, यानी पूरे सौर मंडल में जितनी भी प्रकाश और ऊष्मा है वो सूर्य से ही मिलती है और सूर्य बहुत गर्म है और ये गैसों से बना हुआ है, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं ग्रहों के बारे में। ग्रह हमारे सौर मंडल में टोटल आठ ग्रह हैं। सूर्य से दूरी के क्रम के अनुसार अगर हम देखें तो सबसे पहले है बुध, फिर है शुक्र, फिर पृथ्वी, फिर मंगल, फिर बृहस्पति, फिर शनि, फिर यूरेनस, यूरेनस और फिर लास्ट में है नेपच्यून। तो ये टोटल आठ ग्रह हैं हमारे सौर मंडल में, ठीक है। बुध सूर्य के सबसे नज़दीक है, यानी ये जो बुध है ये सूरज के सबसे पास में है। शुक्र को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह भी माना जाता है। ये जो शुक्र है और ये पृथ्वी है, इसको आपस में जुड़वा ग्रह कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसका आकार एवं आकृति लगभग पृथ्वी के ही समान है। यानी अगर आकार और आकृति की बात करें तो शुक्र और पृथ्वी लगभग लगभग एक जैसी ही होती हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। पहला प्रश्न है, सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है? तो अभी हमने पढ़ा कि सबसे पास वाला जो ग्रह है वो है बुध।
दूसरा है सौर मंडल के लिए प्रकाश एवं ऊष्मा का एकमात्र स्रोत क्या है? तो अभी हमने पढ़ा कि ऊष्मा और प्रकाश सभी को कहाँ से मिलती है? सूर्य से। और प्रश्न तीन है, सौर मंडल के सभी आठ ग्रहों के नाम लिखिए। तो यहाँ पे देखिए ये आठ के आठ ग्रह दे रखे हैं, आप इन सब के नाम लिख देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमारी आज की ये geography की worksheet कंप्लीट होती है। I hope आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ चुकी होंगी। Thank you.